हेलो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर तो जैसा कि आप देख रहे हैं आज हम लाएं है सांडविच की रेसिपी ये सांडविच बहुत ही टेस्टी है और साथी साथ हेल्दी भी है क्यूंकि ये बना है पालक से और कॉन से जोकि फ्रेश कॉन्स या फिर फ्रोजन कॉन्स आप ले सकते हैं बच्चों को कॉन्स और चीज बहुत पसंदें पर पालक खाना पसंद नहीं करते हैं और पालक तो उनकी हेल्द के लिए भी अच्छा होता है साथी साथ हमारे लिए भी अच्छा होता है तो आप इसको इस तरह से और हेल्दी बन सकते हैं और इस रेसिपी को घर में सभी लोग खा सकते हैं बड़े छोटे बची सब इसको डेफिनिटल इंजॉय करेंगे देखिए यह चीज हमने कुछ दिर पहले इस एंडविच बनाए थे अगर हम इसको गर्मा गरम दिखाते तो इसमें चीज बस बहुत अच्छे से यहां पर यह रेसिपी बहुत सिंपल है बहुत इजी है तो आईए से बनाना मैं आपको बताती हूं सबसे पहले मैंने गहरा बोल ले लिया है जिसमें पालक मैंने आदा किलो लिया है क्योंकि यह पकने के बाद में थोड़ा सा ही रह जाता है तो पालक हमने आदा किलो लेक और अच्छे से एक डीप वोल में वाश कर लेंगे और इसको निकाल कर वाश करना है क्योंकि जितने भी इंप्यारटीज रहती है वो नीचे रह जाती हैं, तो 6-7 बार वाश करें और अच्छे से isko clean कर लें, क्योंकि इसमें घास और कलर सेम होता है गास का और अपकी impurities का तो आप निकाल दें और इसको अच्छे से wash कर लें यहां पर यह wash हो गया है मैं इसको last punch आपको दिखा देती है इस तरह से कुछ हमेशा अपनी green leaf vegetables को wash करना चाहिए ताकि जितनी भी धूल के कड़ है वो बोल में नीचे ही रह जाए तो हमने एक pan ले ल को एक lid के साथ में cover कर दीमी आज पर गैस पर चड़ा देंगे जब दीमी आज पर यह पकेगा तो इसमें moisture भी अच्छे से release होगा अपनी जो water नहीं add किया है तो वो भी आपको add करनी के जरूबत बिलकुल नहीं लगेगी कुछ इस तरह से हमने देखी इसको cover करके रख दिय है यह पक रहा और इतमें देखी कितना अच्छे से moisture release हो गया है और इसको हम एक बार पलट देते हैं क्योंकि पालक हमको हम पलट देंगे तो यह चारो तरह से अच्छे से पक जाएगा तो यह देखी अब के बहुत कम quantity इसकी रह गई है हमने भर के रख था इसको बिलकुल यह अच्छा एक ठीज़ और कर सकते हैं आप तो चॉप करके इसको आप डाल सकते हैं या फिर आप इसको बाल में मेरी तरह ही चॉप कर लें या फिर माश कर सकते हैं तो यहाँ पर कॉंस लिए हैं मैंने जो कि frozen कॉंस हैं जो करीबर आप से एक से डेड़कप तक ले सकते है और इसको wash करके लेना है और इसमें add कर देना है अपने पानी नहीं add करना है क्योंकि spinach का moisture बहुत अच्छी से release हो चुका है इसी moisture के साथ में ये कौन्स packet तयार हो जाएंगे salt अभी तक हमने add नहीं किया है नहीं और कुछ आड किया है तो अब देखी इसके एकदम color maintain करने के लिए और इसकी cooking process रोकने के लिए हमने यहाँ पे एक bowl लिया है bowl में आपको एकदम थंडा पानी जो की fridge का रखा हो या फिर पानी के साथ थोड़ा बरफ डाल दें और आपका पानी वो थंडा हो जाएगा उसके बाद में ये boil आपका material जो है इस bowl में डाल दें आप सिर पालक भी डाल सकते हैं या फिर आप दोनों भी डाल सकते हैं तो इसको अच्छे से आप इसमें dip कर देंगे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही चोड़ देंगे बाद में आप इसको चम्मच या फिर किसी भी आपके strainer की health से इसको निकाल लेंगे और अभी तक हमने इसको चॉप नहीं किया था क्यूंकि हमने साबूत ही रख दिया था तो आप इसको निकालने के बाद हलका सा निचोड़ कर चॉप कर लें अच्छा जो हमने उसका moisture बचा है न वह आप सूप के काम में लेग सकते उससे आप स्टॉक वह बन गया है तो आप उससे कोई भी सूप बना सकते हैं यह हमने पालक चॉप कर लिया है हमारे यहां पे कॉन स आप कर दिये हैं और इसको हमने आप इसको बोल में वैसे ही ट्रांसफर रहने दिया है इसमें अब क्या क्या आप करना है बहुत सिंपल से मसाले हम इसमें आप करेंगे जो कि आपको बिलकुल ऐसा लगे गए सांड़िश भाके जैसे कि आप सी सीजी डी का मतलब काफे मतलब कि मिंस चीज डाल दिया है इसकी कॉइंटिटी आप जितना चाहें अच्छे से डाल सकते हैं घर में किसी को कॉलेस्टरॉल का इश्यू है फिर वेट रिडियूस करना चाहते हैं फैटी लिवर का इसमें आप चीज अवोईड करें आप फिर हंकर्ड आड कर सकते हैं यहां पर इन सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है और यह अब आड करेंगे थोड़ा ऐसा सॉल्ट क्यूंकि अभी तक हमने सॉल्ट नहीं आड किया था यहां पर सॉल्ट एड होनी के बाद में आपके पास में अगर कोई सीजनिंग है इटालियन हर्ब्स हैं वो आप इसमें आड कर दें जैसे की औरियानू है औरियानू आचकल सभी के घर में होता है नहीं भी होता है तो हमारी पीजा के साथ बहुत सारे औरियानू आचकल आते हैं वो इस्टोर करके जनरली ममा रखी लेती है तो वो हम इसमें आड कर देंगे औरियानू मेंने बहुत अच्छे अम तो मैंने यहाँ पर नहीं झाया है, और एपर मैंने सीजनिंग जो भी मेरे पास थी, वो मैंने घर पर सीजनिंग आड कर दी है, हम यहाँ पर इसको अच्छे से मिxt कर देंगे, चला देंगे, और कुछ आड करनी के आपको जरूबत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये एकदम CCD वाला टेस्ट आई है तो इतम अन्नेसरी चीज़ तो आड ही नहीं करनी है यहाँ पर इसके से इसको mix करेंगे क्योंकि इसमें अच्छे से mix जब तक नहीं होगा तो इसके अच्छे से निकल कर नहीं आएगा क्योंकि हमने salt पहले से add नहीं किया था आप चाहते हैं तो salt आप पहले से add कर सकते थे तो इसमें आप थोड़ा से अगर आपको लगते हैं थोड़ा और add कर सकते हैं आप इसमें चीज़ को यहां पर हमने बहुत अच्छे amount में बारी कटीवी प्याज का यूज़ किया है करीबन यह मैंने दो medium size की प्याज ली थी आप दो बड़े size की प्याज का भी इसमें समाल कर सकते हैं बस यह ध्यान रहे चौप आपको इसी तरह से करना है थोड़ा सा garlic आप चाहें घर में खाते हैं तो आप आट कर सकते हैं अदरवाइस इसको skip भी कर सकते हैं जो लोग onion garlic नहीं खाते है salt अभी मुझे लगा है कि हमने चितनी quantity हमारी हो गई उसके according यह कम है तो हम इसमें थोड़ा सा salt और अट कर देते हैं थोड़े से मसाले और आट कर देते हैं जो की basic है और ayano and pizza seasoning मैंने आट किया इसको अच्छे से mix करेंगे और आपने bread क्या use करनी है वो आपको घर पे ध्यान रखने क्या या तो आप whole wheat याद रखें क्योंकि मैदा वाली bread जो आती है white आती है और brown में advice नहीं करती हूँ क्योंकि इसमें भी curling agent added होते हैं तो यहां पे ह हमने कुछ pieces लिए हैं अभी जनरली हमने एक packet का ही जो मतलब जितना आपका एक packet में bread आते हैं उससे बहुत अच्छी amount में हमारे sandwiches बन के तयार होगा जितनी हमने stuffing ready किये उसके basis पर तो यहां पर हम इसकी side cut कर लेते हैं अच्छे से knife की help से और आप इसके app sandwiches तयार कर सकते हैं ब अच्छे से जब यह तयार हो जाएगा आपका melted butter तो आपकी recipe के लिए बिलकुल तयार है यहां पर मैं mayonnaise और sauces का use नहीं कर रही हूं option है कि आप mayonnaise और कोई भी sauce का use कर सकते हैं एक side की bread पर हमने यहां पर कोई sauce या फिर आपके mayonnaise का use नहीं किया है तो it's up to you आपको use करना है या नह बस bread ready है जल्दी से हम butter melt कर लेते हैं और उसके बाद में एक लेते हैं यहां पर हम plate plate हमारी ready है क्योंकि हमने यहां पर इसमें bread पर material अपका spread करके रखना है butter को मैंने melt कर लिया है अच्छे से इस पर spread कर लूँगी again जो लोग weight reduce करना चाहते हैं fatty liver का issue है cholesterol का issue है वो fatty cheese का use इसम बम रखें चीज तो बिलकुल नडाले और आपको यहां पर इसमें जो slice हम डाल रहे हैं वो भी नहीं आद करना है तो बच्चों के लिए healthy है जो भी city के बच्चे हैं उनको यह चीज जाद amount में ना दे यहां पर हमने एक चीज के अच्छे से slice रख दिया है और stuffing बहुत अच चीज उटती भी दिखाएं देती है ना कुछ वैसे ही दिखाएं देगी तो यह recipe मेरी तो बहुत अच्छी बनी है और एक बार आप भी इसको ज़रू ट्राइ कीज़ेगा आपको डेफिनेटली बहुत अच्छी लगेगी अगर आपके पास ग्रिलर है तो आप उसमें रख अब बटर का और हम इस पे एक बटर रख दे मतलब की इस पे हम ब्रेड रख देते हैं बटर लगी और इसको सेख लेते हैं धीमी आज पर या फिर मद्धम आज पर इसको क्यूंकि यह आपका बहुत हेवी नहीं होता है material इसलिए इसमें बहुत जल्दी आपके ब्रेड जो है मैंने अभी पहला जो हम बनाते हैं तो कभी-कभी होता लग जाता है तो इसलिए बीच-بीच में चेक करते रहे हैं तो कुछ इस तरह से यह तैयार हो गया है और मुस्ट यह तयार है अब हम इसको गरमा गरम सर्फ कर लेते हैं सॉस के साथ या पर चटनी के साथ में तो य यह बहुत टेस्टी बना है, बहुत अच्छा बना है, तो इस तरह से मैं इसको चॉप कर लूँगी, आपके पास पीजा कटर है तो आप उससे कट कर लेजे, या फिर आप नाइफ से कट कर सकते हैं मेरी तरह, तो कुछ इस तरह से मैंने इसकी प्लेटिंग कर दी है, हमारे सै इस तरह से हमारा जादा पग गया है, तो यही धिहान रखने आपको इस तरह से बनाते हुए, क्या आपको बिल्कुल भी चले नहीं, हमने साइट बलट दी है, क्योंकि आपको देखाना भी तो है, तो यहां पर हम इसको कट कर लेते हैं, गर्मा गर्म सर्व करते हैं सॉस के हिजिएगा, और रेसिपीज बनाते रहीगा, बच्चों को खिलाते रहीगा, बच्चे भी बार-बार, आपके अच्छे-च्ही रेसिपीज की डिमांड करते हैं तो आप नईनी रेसिपीज उनको बना कर देते रहें टिफिन बॉक्स में भी उनको ये रेसिपी रख के दे सकते हैं डेफिनेटली वो पालक नहीं खाते हैं अगर तो इसे खाने के बाद वो खाना शुरू कर देंगी क्योंकि ये रेसिपी बनती ही इतनी अच्छी है तो ऐसी ही मज़दार हेल्दी रेसिपी के लिए हमसे जुड़े रहें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि हम आपके लिए मज़दार रेसिपी आप तक पहुचाते रहें सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बताएगा जरू हमें कमेंट बॉक्स में हमें आपको हमारी रेसिपी कैसे लगी चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक और नई मज़दार रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई